चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे। हिमाचल प्रदेश कैबिनेट की आज शिमला में अहम बैठक है। सीएम जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में कोरोना संक्रमण के प्रसार को रोकने को लेकर बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। बढ़ते कोरोना समेत कई मुद्दों पर मंथन होगा। हिमाचल प्रदेश के शिक्षण संस्थानों पर भी फैसला हो सकता है। सरकारी स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाई पर भी फैसला होने के आसार हैं। इसके अलावा रात्रि कर्फ्यू लगाने पर भी विचार कर रही है सरकार, इस पर भी कोई फैसला हो सकता है। ज्यादा जानकारी के साथ अमन जुड़ गए हैं मेरे साथ हमारे संवाददाता। अमन, क्या क्या एजेंडा रहने वाला है आज की कैबिनेट बैठक का?
अंजलि देखिए, प्रायोरिटी पर अगर एजेंडे की बात की जाए तो प्रायोरिटी पर कोरोना है, क्योंकि कोरोना के केसेस जिस तरीके से हिमाचल में बढ़ रहे हैं वो चिंताजनक है। सैंतालीस के करीब आज की अगर बात करें तो आंकड़ा एक्टिव केसेस का पहुंच चुका है। साथ के लगते राज्यों में Night Curfew और लॉकडाउन की स्थिति है और प्रदेश में क्योंकि यूके स्ट्रेन का भी मामला सामने आ गया था, तो चर्चा ये है कि 15 अप्रैल से शिक्षा शिक्षण जो संस्थान एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी तीस तारीख तक जो है उसकी अवधि बढ़ा दी जाए, उनको बंद रखने की। राज्य स्तरीय जो पुस्तकालय लाइब्रेरी हिमाचल में है उसको 50% की अनुमति देकर उसको खोला जाए, सैनिटाइजेशन जहां परीक्षाएं होनी है वहां पर की जाए और जो केसेस बढ़ रहे हैं उस पर नियंत्रण कैसे रखा जाए, वैक्सीनेशन को कैसे बढ़ावा दिया जाए, इस पर कहीं ना कहीं चर्चा होगी। क्योंकि स्वास्थ्य विभाग की ओर से एक रिपोर्ट मुख्यमंत्री को आज दिन के लिए दी है जिस पर कैबिनेट मोहर लगा सकती है कि क्या-क्या जो स्वास्थ्य विभाग की हर जिले से रिपोर्ट आई है कि किस जिले में क्या केसेस है। लाहौल एंड स्पीति की अगर बात की जाए हिमाचल के अंदर तो नेगेटिव रिपोर्ट आपको साथ लेके आनी होगी। जो बाहर से दूसरी स्टेट से लोग आ रहे हैं, जो वहां के प्रवासी नहीं है, उनको नेगेटिव रिपोर्ट तक साथ लेके आने को वहां के डीसी ने जो है वो आदेश दे दिए। तो क्या ये स्थिति हिमाचल में भी बढ़ सकती है, क्योंकि टूरिस्ट सबसे ज्यादा हिमाचल में रहते हैं और सीजन जो है टूरिस्ट का, टूरिज्म का स्टार्ट हो चुका है, तो इस पर कहीं ना कहीं अंकुश लगाने पर सरकार जो है वो विचार कर रही है और कैबिनेट इस पर मोहर लगा सकती है कि जहां एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स 30 अप्रैल तक बंद रहेंगे तो क्या रात्रि लॉकडाउन, रात्रि कर्फ्यू जो है उसको लगाया जाए प्रदेश में, और कैसे, क्योंकि गैदरिंग पर अंकुश सरकार ने लगा दिया है, आ, नेगेटिव रिपोर्ट लेकर आने को कुछ जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन्होंने हुक्म जारी कर दिए, तो लेकिन स्टेट लेवल अभी भी 4 से 5 हजार केसेस जो हैं वो पहुंच चुके हैं।
हम्म हम्म
पिछले मंथ के मुकाबले अगर बात की जाए तो 700 से 800 स्टार्टिंग में, मार्च स्टार्टिंग में 700 से 800 आंकड़ा था, वही जो अब बढ़कर 4500 पार कर गया है।
हम्म
लेकिन गंभीरता जो है वो प्रदेश सरकार अभी तक नहीं दिखा रही है।
जी ठीक
चर्चाओं पे चर्चाएं हैं, 3 कैबिनेट मीटिंग उसके बाद हो चुकी हैं, लेकिन जी।
हम्म ठीक अमन, आपका शुक्रिया इस पर जानकारी के लिए।